नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। शनिदेव यहां पर मार्गी हो चुके हैं और मार्गी शनि का 12 राशियों पर किस तरह से प्रभाव पड़ेगा इसके बारे में मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं। कौन सी राशियां हैं जिन्हें काफी ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें काफी ज्यादा अच्छा बेनिफिट्स यहां पर मिलता हुआ नजर आएगा, इसके बारे में हम बात करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा अचूक उपाय जिसको करने से शनिदेव की इस मार्गी चाल से आपको होने वाले नुकसान से आप बच सकते हैं और अपने जीवन को एक अच्छा डायरेक्शन में लेकर के जा सकते हैं। शनिदेव की मार्गी चाल का देश और दुनिया पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी दे दिया है। अगर अभी तक भी आप सभी ने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करिएगा, आप सभी को वो वीडियो मिल जाएगा। प्लीज जाकर के उसको जरूर देख लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर वो कौन सी राशियां हैं जिन्हें शनिदेव यहाँ पर फायदा देने वाले हैं। देखिए, शनिदेव की क्रूर चाल यहाँ पर आरंभ हो चुकी है। मकर राशि में बहुत ही कम समय अब शनि के पास यहाँ पर बाकी रह गया है। क्यों? क्योंकि यहां पर देखा जाए तो शनिदेव के यहां पर वापस आने में 30 साल का समय लगेगा। इस 30 साल में जाने से पहले शनिदेव किस राशि को क्या-क्या देकर के जाने वाले हैं ये हम यहां पर देख लेते हैं। शुरुआत हो जाती है इसकी मेष राशि से ही। मेष राशि वालों को शनि की तरफ से काफी ज्यादा ब्लेसिंग्स यहां पर मिलने वाली हैं और मेष राशि वालों के लिए काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने को मिलेंगे। सबसे पहले तो मेष राशि वालों को जरूर कहूंगा कि मेहनत का फल यहां पर मिलने वाला है। और अभी अगर किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे, किसी बड़ी समस्या पर काम कर रहे थे, तो यहां पर आप सभी को रिजल्ट मिलते हुए नजर आएंगे। और ये समय सफलता अर्जित करने का समय है, ये समय मान सम्मान को बढ़ाने का समय है, अपनी रेपुटेशन को इंक्रीज करने का समय है और एक समाज में अपनी वैल्यू को एस्टैब्लिश करने का समय रहेगा। जाते हुए शनि आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट यहां पर देते हुए जाएंगे और आप सभी की समस्याओं को दूर करने में आप सभी की मदद करेंगे। तो मेष राशि तैयार हो जाइए इसके लिए और अपने आप को प्रिपेयर कर लीजिए कि आप किस तरह से अपने आप को स्टेबल करना चाहते हैं और इस समय का फायदा उठाना चाहते हैं। आने वाले 3 महीने नवंबर, दिसंबर, जनवरी स्पेशली यहां पर कहूंगा कि बहुत बेनिफिशियल रहेंगे आपके लिए। शनि की तो सपोर्ट मिलेगा ही मिलेगा और शनि के सपोर्ट से आप सभी बहुत आगे यहां पर बढ़ने की कोशिश कर सकते हैं। अगली राशि की यहां पर बात कर लें जिसके लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा जाने वाला है इस समय, तो वो राशि है आपकी कर्क राशि। देखिए, शनि की ढैया चल रही है कर्क राशि में और यही शनि की ढैया में कर्क राशि वालों के लिए जाते हुए शनि का काफी ज्यादा अच्छा प्रभाव देखने को मिल जाएगा। और जाते हुए शनि अब तक जितनी परेशानियां क्रिएट कर रखी थी वो परेशानियों के सॉल्यूशंस यहां पर मिलने लग जाएंगे और वो परेशानियां कहीं ना कहीं हल होते हुए नजर आएगी, तनाव दूर होते हुए नजर आएगा, मानसिक चिंताएं कम होते हुए नजर आएगी और आप सभी थोड़ा सा पॉजिटिव यहां पर महसूस करना शुरू कर देंगे।
सेहत आपकी अच्छी होना शुरू हो जाएगी और काम भी आपका कहीं ना कहीं बनने लग जाएगा और काम में आने वाली दिक्कतें भी आपकी थोड़ी सी कम होने लग जाएगी। तो ये आपके लिए काफी ज्यादा प्लस पॉइंट रहेगा। कर्क राशि, इस समय का फायदा आप सभी को उठाना लेना चाहिए। अगली राशि जो यहाँ पर बनती है आपकी, जिसे शनि के इस प्रभाव का बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा, वो है तुला राशि। तुला राशि वालों को मैं जरूर कहूंगा कि शनि की मार्गी चाल का आप सभी पर काफी ज्यादा अच्छा प्रभाव यहां पर होने वाला है। देखिए, तुला राशि वालों पर शनि की मार्गी चाल का और ढैया के समाप्त होने का काफी ज्यादा बेनिफिट्स यहां पर मिलेगा और यहां पर फाइनेंशियली गेन जो है वो अब यहां पर होने लग जाएगा। जो एक फाइनेंशियली क्रंच चल रहा था, फाइनेंशियली जो लॉसेस हो रहे थे, वो फाइनेंशियली लॉसेस यहाँ पर प्रॉफिट में कन्वर्ट होते हुए नजर आएंगे और आप कहीं ना कहीं नई नई चीजों की तरफ अपने आप को अट्रैक्ट करते हुए नजर आएंगे, नए रास्ते आपके खुलते हुए नजर आएंगे, नई चीजों में आप अपने काम को इन्वॉल्व कर सकते हैं, अपने काम को एक्सपैंड कर सकते हैं। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर मानसिक चिंताएं कम हो जाएंगी आप सभी की और आप सभी को कर्ज से मुक्ति मिलने के भी पूरे पूरे योग यहाँ पर दिखाई देते हैं। सेहत आपकी काफी ज्यादा अच्छी यहाँ पर रहने वाली है और शनि की इस मार्गी चाल से हर तरह की परेशानियां तुला राशि वाले आप सभी की दूर होते हुए नजर आएगी। इस तरह की योग यहाँ पर दिखाई देते हैं। तो काफी ज्यादा अच्छा समय है तुला राशि, पूरा पूरा फायदा उठा लीजिएगा, बिल्कुल भी लापरवाही मत करिएगा। अगली राशि यहां पर आती है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लिए भी शनि की मार्गी चाल का जो प्रभाव है ये काफी ज्यादा अच्छा यहां पर जाने वाला है। वृश्चिक राशि, कॉन्फिडेंस लेवल इंक्रीज होगा, कुछ काम करने की कोशिश अब आप कर सकते हैं, चीजों को आप सॉल्व कर सकते हैं, भूमि, भवन, मकान, गाड़ी, सुख सुविधाओं का सुख अब आप ले सकते हैं। इस तरह की योग आपके दिखाई देते हैं। पारिवारिक माहौल काफी ज्यादा अच्छा रहेगा, परिवार में सुख शांति बनी रहेगी और साथ ही साथ आप सभी ये मान के चल सकते हैं कि अगर आप सभी कोई सरकारी एग्जाम की तैयारी देर कर रहे हैं, किसी एग्जाम को फाइट करने की कोशिश कर रहे हैं, पास होने के चांसेस आपके अब यहां पर बनना शुरू हो जाएंगे। शनि की रुकावट जो थी वो कहीं ना कहीं समाप्त हो जाएगी, कोई बड़ी उपलब्धि आपको मिल सकती है वृश्चिक राशि। इस समय का पूरा पूरा फायदा आप सभी को उठा लेना चाहिए। अंतिम राशि जो है यहां पर कौन सी है वो राशि जिसे काफी ज्यादा बेनिफिट्स यहां पर मिल जाएंगे, तो वो है आपकी यहां पर मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए ये समय जो है वो काफी ज्यादा पॉजिटिव यहां पर शुरू होने वाला है। देखिए, शनि की ढैया, सॉरी, शनि की साढ़े साती आपकी यहां पर शुरू होने वाली है और मीन राशि इस समय में कहीं ना कहीं आप देखिएगा कि जितना आप आध्यात्म से कनेक्ट रहेंगे उतना ही आपका ये समय अच्छा जाता जाएगा। जितना आप अपने काम पर फोकस करेंगे उतना ही रास्ते आपके खुलते हुए नजर आएंगे। मानसिक परेशानियां कम हो जाएंगी, शारीरिक परेशानियां आपकी कम हो जाएंगी, नए रास्ते आपके लिए खुल जाएंगे और शनि की इस मार्गी चाल का आपके लिए काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट यहां पर मिलने वाले हैं। तो डेफिनेटली ये दिखाई देता है कि शनि की साढ़े साती का फर्स्ट फेज कहीं ना कहीं बेनिफिट्स लेकर के आप सभी के लिए आ रहा है और आप सभी को काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने को मिलेंगे। एंड छोटी सी कोशिश अगर आप करेंगे तो बड़े रिजल्ट आपकी तरफ आते हुए नजर आएंगे। तो ये वो पांच राशियां थी जिन्हें शनि की इस मार्गी चाल का बहुत अच्छा फायदा यहां पर देखने को मिलेगा।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पर कि कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें काफी ज्यादा सतर्क रहने की जरूरत है और कहां-कहां पर आपको सतर्क रहना है। सबसे पहली राशि जो मैं यहां पर कहूंगा जिन्हें सतर्क रहने की जरूरत है वो है यहां पर मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातक जो भी हैं उन्हें जरूर कहूंगा कि थोड़ा सा हेल्थ पर ध्यान दें अपने और थोड़ा सा अपने काम पर फोकस करने की कोशिश करें। ओवर कॉन्फिडेंस में आकर के अपना नुकसान ना कर दें मिथुन राशि, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, नहीं तो आपको वहां पर परेशानी जरूर देखने को मिल सकती है और उसकी वजह से आप थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील करेंगे। इस तरह के योग यहां पर जरूर दिखाई देते हैं। इसके बाद दूसरी राशि यहां पर देख ली जाए तो धनु राशि वालों को भी थोड़ा सा सावधान रहने की यहां पर जरूरत है। शनि की इस मार्गी चाल का धनु राशि वालों के लिए थोड़ा सा नुकसान का काम हो सकता है, कोई बड़ा नुकसान आपका यहां पर हो सकता है। किसी बड़ी जगह पर पैसा लगाने से बचिएगा धनु राशि, और किसी की सलाह मशवरा से ही आगे कदम बढ़ाइएगा तो आप सभी के लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। अगली राशि शनि की ही अपनी राशि रहेगी कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए शनिदेव थोड़ी सी परेशानी यहां पर जरूर क्रिएट करेंगे और कुंभ राशि वालों को थोड़ा सा मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी, स्ट्रगल बढ़ जाएगा और इस स्ट्रगल की वजह से आप सभी थोड़ा सा परेशान होंगे, मानसिक परेशानी थोड़ी सी आपकी ज्यादा हो सकती है। इस तरह के योग यहां पर दिखाई देते हैं, तो इसीलिए आपको भी बहुत आराम से इस समय को निकालने की जरूरत है ताकि आपको किसी भी तरह से कोई नुकसान यहां पर ना हो। अब वो राशियां जिन्हें काफी ज्यादा रिलैक्स रह करके एवरेज रिजल्ट यहां पर मिलने वाले हैं, उसमें आ जाएगी आपकी वृषभ राशि, जिनके लिए शनि की चाल का प्रभाव थोड़ा सा पॉजिटिव ही है, नेगेटिव नहीं है। और इसके बाद कन्या राशि वालों के लिए भी ये प्रभाव पॉजिटिव ही है, नेगेटिव बहुत ज्यादा नहीं है। सिंह राशि वालों के लिए भी ये प्रभाव एक एवरेज रूप में ही रहेगा, बहुत ज्यादा नेगेटिव यहां पर रिजल्ट नहीं देखने को मिलेंगे। तो ये वो जो राशियां हैं इनके लिए डेफिनेटली काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने को मिल जाएंगे। और अगर किसी राशि के लिए यहाँ पर कोई भी उपाय करने की जरूरत है तो वो आप नोट कर लीजिएगा कि आप सभी को कौन सा उपाय करना है जिससे कि शनि की इस मार्गी चाल का अच्छा रिजल्ट आपको मिल जाएगा और आप सभी के लिए कहीं कोई परेशानी यहाँ पर नहीं रहेगी। शनि की इस मार्गी चाल के लिए अगर मैं कहूं यहाँ पर तो आप सभी को हनुमान चालीसा का पाठ तो करना ही करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। पीपल के पेड़ पर सरसों के तेल का दिया लगाइएगा, शनिवार की शाम को पांच बजे के बाद से लगाइएगा और आने वाले तीन महीने आप ये उपाय जरूर करिएगा, आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। और साथ ही साथ ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप आप करना शुरू कर दीजिएगा, इससे भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। शनिदेव की कृपा बरसती रहेगी और आप सभी के किस्मत के दरवाजे यहाँ पर खुलने खुलने वाले हैं और खुलते हुए नजर आएंगे, जिससे कि आपको बहुत अच्छा महसूस होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।